Triangle ABC is isosceles triangle. Hello friends, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर नंबर सेवन triangles के एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर फोर है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर की और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं video की डिस्क्रिप्शन में Playlist की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। इस video के अंत में आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, उस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और अगर आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है तो कमेंट बॉक्स में एस राइट करना है, अगर नहीं सॉल्व हो पाता है तो कमेंट बॉक्स में नो राइट करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है। Question number four, BE and CF are equal altitudes of a triangle ABC. Using RHS congruence rule, prove that the triangle ABC is isosceles. Okay, देखो सबसे पहले आप समझो कि altitudes क्या होता है। जैसे ये हमारे पास कोई Triangle है, Triangle के वर्टेक्स से उसके अपोजिट वाली साइड पर हम एक ऐसी लाइन ड्रॉ करें जो 90 डिग्री बनाता हो, ठीक है। ये हमारा मान लीजिए ABC एक Triangle है और AD कोई लाइन सेगमेंट है। तो जब ये 90 डिग्री बनाएगा means AD perpendicular to BC, तो यहाँ पर AD क्या हो जाएगा, एल्टीट्यूड हो जाएगा, ठीक। तो एल्टीट्यूड से हमें एक बात फिक्स हो जाता है कि यहाँ पर 90 डिग्री बनेगा, परपेंडिकुलर होगा। अब हम समझते हैं कि RHS rule क्या होता है। देखो RHS, R का मतलब राइट यानी कि राइट एंगल, H का मतलब हाइपोटेन्यूज और S का मतलब होगा साइड। इसका मतलब यह होता है कि किसी एक Triangle का एक हाइपोटेन्यूज, कोई एक साइड और एक राइट एंगल इक्वल हो दूसरे करस्पॉन्डिंग Triangle के, तो वो दोनों आपस में क्या होंगे, कंग्रेंस होंगे बाय RHS rule. तो ये हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में गिवन क्या है, देखो यहाँ पर बोला इक्वल, कौन इक्वल है, BE और CF, और ये दोनों क्या है, एल्टीट्यूड भी हैं। मतलब यहाँ पर क्वेश्चन में गिवन है कि आपका BE इक्वल है CF के, ठीक। अच्छा, प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है कि Triangle ABC क्या है, एक आइसोस्केल Triangle है। क्या है, आइसोस्केल Triangle. अच्छा, यहाँ पर एक चीज और समझो, आइसोस्केल Triangle में क्या होता है कि कोई भी दो साइड जो है वो इक्वल होती है। तो यहाँ पर हम प्रूव करेंगे कि AB इक्वल है AC के। सबसे पहले इसको प्रूव करेंगे, फिर इसको प्रूव करेंगे। सॉल्यूशन। अच्छा, इसको प्रूव करने के लिए सबसे पहले हमें Triangle लेना होगा, Triangle BFC और Triangle CEB। Consider Triangle B F C and triangle C E B we have, देखो सबसे पहले हमें मिलेगा BE equal to CF। अब इसका रीजन क्या होगा? गिवन। इसका रीजन क्या होगा? गिवन, ठीक। अच्छा, दूसरा मिलेगा हमें जो BC है वो कॉमन है CB के, इसका रीजन हो जाएगा कॉमन, ठीक। अब यहाँ पर अगर आप एंगल देखोगे BFC ये 90 डिग्री होगा और एंगल CEB ये भी 90 डिग्री होगा। क्यों? क्वेश्चन में बोला है अल्टीट्यूड, तो अभी मैंने आपको बताया अल्टीट्यूड क्या बनाते हैं, 90 डिग्री। तो यहाँ पर हो जाएगा angle BFC is equal to angle BEC। अब इसका रीजन हो जाएगा 90 डिग्री ईच। अच्छा, इसके होने के बाद में हम कह सकते हैं, देखो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये हमारी कोई साइड हो जाएगी और BC is equal to CB हमारा हाइपोटेन्यूज हो जाएगा और एंगल BFC जो हो जाएगा हमारा वो होगा राइट एंगल, ठीक है। क्या हो जाएगा? राइट एंगल। तो हम इसको बोल सकते हैं, तो अब हम बोल सकते हैं so triangle BFC is congruent to triangle CEB। अब इसका रीजन क्या होगा? RHS rule. हमने इनको कंग्रेंट प्रूव कर दिया। अब देखो होगा क्या कि सबसे पहले हमें ये वाला एंगल लेना होगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं hence angle FBC is equal to angle ECB। अब इसका रीजन क्या होगा? इसका रीजन होगा बाई CPCT। किससे होगा? बाई CPCT। देखो चाहे आप ऐसे जाओ FBC या फिर आप यहां से आओ ABC, एंगल तो यही रहेगा, एंगल चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर FBC के प्लेस पर राइट कर सकते हैं एंगल ABC क्योंकि वो इक्वल है। और सिमिलरली आप चाहे बोलो ECB या फिर आप बोलो ACB, आप इसी एंगल के बारे में बात कर रहे हो, एंगल वही होगा। तो जो एंगल ECB है वो इक्वल होगा एंगल ACB के, ठीक है। तो ये हमारा बन जाएगा क्या, इक्वेशन नंबर 1। देखो अब आपको एक आइडेंटिटी पता होगा, मान लो ये कोई Triangle है, ये वाला एंगल ये वाला एंगल इक्वल है, तो ये वाली साइड आपस में क्या होगी, इक्वल होगी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं, सो हम यहाँ पर कह सकते हैं AB is equal to AC। अब इसका रीजन क्या होगा, देखो साइड्स Opposite to equal angles of a triangle are equal. अब ये इसका रीजन होता है। अब जब ये इसका रीजन होता है तो हमें तो ये बताना है कि जो Triangle ABC है वो आइसोस्केल है, तो अगर उसकी दो साइड बराबर है तो आइसोस्केल हो गया, हो गया ना, हो गया। तो हम यहाँ पे राइट करेंगे therefore triangle ABC is isosceles triangle. तो देखो यही हमें प्रूव्ड करना था और हमने यहाँ पर प्रूव्ड कर दिया, तो यहाँ पर राइट करेंगे प्रूव्ड। तो आप चाहें तो इस video को राइट डाउन कर लें या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लें। तो ये आपका क्वेश्चन है, question number 5, ABC is an isosceles triangle with AB is equal to AC. Draw AP perpendicular to BC to show that angle B is equal to angle C. तो ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप, अ, ट्राई कीजिएगा, अगर आपसे हो जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में एस राइट कीजिएगा, अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन में इस video का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.